Hello दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का math and magic tips YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में हम लेके आए हैं मैट्रिक परीक्षार्थियों के लिए मैथ का क्रैश कोर्स का अगला पार्ट, जिसमें है ऐसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके मैट्रिक एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं और आपके भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले जो भी स्टूडेंट वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि प्रत्येक दिन के आने वाली वीडियो आपसे ना छूटे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप पहला क्वेश्चन देख पा रहे हैं, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसके शीर्ष पाँच कोमा दो, बी में दिए गए हैं चार कोमा सात और सी में सात कोमा माइनस चार दिए गए हैं। तो आप सभी को क्या करना है कि ऐसे प्रश्न को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक त्रिभुज बनाना है। बिंदु ए का निर्देशांक ए की जगह पे लिख देना है, बी की निर्देशांक बी की जगह पे लिख देना है। उसके बाद में आप सभी को एक फार्मूला का यूज करना है जो होते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल, और वह होते हैं दोस्तों x one into y two minus y three plus होते हैं एक्स टू, उसके बाद में होते हैं y three minus y one, फिर प्लस एक्स थ्री, उसके बाद में होते हैं y one minus y two. देखिए यह एक फार्मूला है जिसको आप सभी को याद करना बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि आपको मैट्रिक एग्जाम में ऐसा सवाल एक तीन मार्क्स का हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि रहेगा। तो इसलिए आप सभी इस फार्मूला को याद कर ही लीजिए कि अगर आपके मैट्रिक एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप इस फार्मूला के द्वारा बहुत ही जल्द समय में बना सके। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि आप एक बटे दो को एक बटे दो लिखेंगे और ए का जो पाँच कमा दो दिया गया है तो ये एक्स वन का मान हो जाएगा और ये वाई वन का मान हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से बी में ये एक्स टू, ये वाई टू, इसमें हो जाएंगे एक्स थ्री और ये हो जाएंगे वाई थ्री का मान। उसके बाद में क्या करना है, ये आप देख पा रहे हैं एक्स वन का मान। दोस्तों एक्स वन का मान देख लीजिए कितना है, पाँच दिया गया है, तो आप भी लिखेंगे पाँच और दिया गया है वाई टू का मान। दोस्तों वाई टू का मान यहाँ पे सात है और फिर है माइनस वाई थ्री का मान। आप सभी देख पा रहे हैं कि वाई थ्री का जो मान है वो माइनस चार है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि वाई थ्री का मान माइनस चार है और पहले से भी यहाँ पे क्या है, माइनस है, तो आप माइनस और माइनस प्लस चार लिख सकते हैं। उसके बाद में है प्लस एक्स टू का मान। दोस्तों एक्स टू का मान यहाँ पे कितना है, चार है, आप भी लिखेंगे चार और दिया गया है वाई थ्री का मान। दोस्तों आपसे बता दें वाई थ्री का जो मान है वो माइनस चार है, तो आप लिखेंगे माइनस चार और माइनस जो है वाई वन का मान। दोस्तों आपसे बता दें वाई वन का मान दो है, तो आप लिखेंगे दो। उसके बाद में प्लस एक्स थ्री का मान, एक्स थ्री का मान यहाँ पे देख सकते हैं सात दिया गया है, आप सात लिखेंगे और वाई वन का मान। दोस्तों वाई वन का मान यहाँ पे कितना है, दो दिया गया है, तो आपको लिखना है दो और माइनस वाई टू का मान। दोस्तों आपसे बता दें वाई टू का जो मान है वो सात है, तो आपको भी लिखना है सात, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी यहाँ पे x one y one x two y two x three y three ये सब लिखने के बाद इस फार्मूला पे आसानी तरीके से तो बना ही सकते हैं। उसके बाद वाले स्टेप में करना क्या है कि एक बटे दो को एक बटे दो लिखना है, पाँच का पाँच लिखेंगे, कोष्ठ हटता है तो क्या लिखते हैं, गुना लिखते हैं। उसके बाद में आप सभी को करना क्या है कि सात में चार को ऐड कर लीजिएगा तो सात चार ग्यारह होते हैं, तो आपको भी लिखना है ग्यारह। फिर यहाँ पे है प्लस, तो प्लस चार है तो चार लिखेंगे, कोष्ठ हटेगा तो गुना। और आपसे बता दें अगर कोई भी संख्या के पहले माइनस हो और बाद में भी माइनस हो तो दोनों को ऐड कर लेते हैं, लेकिन लिखते हैं माइनस में, यानी चार और दो कितना हो जाएंगे छः, लेकिन लिखेंगे हम माइनस छः। उसके बाद में यहाँ पे है प्लस, तो यहाँ पे लिखेंगे प्लस, सात का सात लिखेंगे, कोष्ठ हटता है तो गुना लिखते हैं, और दो में से अगर हम सात को घटा लेंगे तो कितना बचेंगे, माइनस पाँच बच जाएंगे, ठीक है। उसके बाद वाले स्टेप में आप सभी को करना क्या है कि एक बटे दो को एक बटे आप दो लिखेंगे, कोष्ठ का कोष्ठ रहेगा, और पाँच का पहाड़ा अगर हम ग्यारह बार पढ़े तो कितना हो जाएगा, ग्यारह पच्चे पचपन हो जाएगा। और माइनस छः के पहाड़ा अगर चार पढ़ते हैं तो छः चौका माइनस चौबीस हो जाएंगे। फिर सात के पहाड़ा पाँच में पढ़ते हैं तो सात पचे पैंतीस, और प्लस में माइनस में होता है तो माइनस हो जाता है, यानी माइनस पैंतीस हो जाएंगे। उसके बाद में आप सभी को बता दें कि यहाँ पे देखिए एक बटे दो है और यहाँ पे कोष्ठ है पचपन, ठीक है। तो ये जो माइनस चौबीस है, यहाँ पे माइनस चौबीस है और माइनस पैंतीस है, तो पहले माइनस बाद में माइनस हो तो हम दोनों को लिख जोड़ लेते हैं, लेकिन लिखते हैं हम माइनस में। तो देखिए पाँच और चार कितने होते हैं, नौ होते हैं, दो और तीन कितने होते हैं, पाँच होते हैं। उसके बाद में आप सभी को लिखना है एक बटे दो और कोष्ठ हटता है तो लिखते हैं गुना, और पचपन में से उनसठ को आप सभी को घटाना है। आप सभी को बता दें कि पचपन में से उनसठ घटा लीजिएगा तो बचेंगे माइनस चार, और दो से माइनस चार कटेंगे माइनस दो मरतबे, ठीक है। तो जो क्वेश्चन का जो सही जवाब हो जाएगा वो माइनस दो मात्रक या दो वर्ग मात्रक हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर हम अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर दो की एपी का इकतीसवां पद ज्ञात करें जिनके ग्यारहवां पद अड़तीस है और सोलहवां पद तिहत्तर है। तो आप सभी को क्या करना है कि देखिए यहाँ पे दिया गया ग्यारहवां पद अड़तीस है, तो ग्यारह में से आप सभी को एक कम कर देंगे तो कितना बचेगा, दस बचेगा, और उसमें डी लगा के बराबर अड़तीस लिखना होगा, ठीक है। यानी आप सभी लिखेंगे ए प्लस दस डी बराबर कितना है, अड़तीस है। उसी प्रकार से दिया गया सोलहवां पद तिहत्तर है तो आपको लिखना है ए प्लस सोलह में से एक कम कर देना है तो पंद्रह बचेंगे, इसके साथ डी लगा के लिखना है आप सभी को तिहत्तर, ठीक है। इस प्रकार से लिखने पे आपको दो समीकरण प्राप्त हो जाएंगे। एक समीकरण यहाँ पे है ए प्लस दस डी बराबर अड़तीस, ग्यारहवां पद बराबर अड़तीस वाले के लिए, और यहाँ पे सोलहवां पद तिहत्तर वाले के लिए लिखेंगे ए प्लस सोलह में से एक कम करेंगे तो पंद्रह डी बच जाएंगे और तिहत्तर का तिहत्तर लिखेंगे तो ये हमारा समीकरण दो बन जाएंगे। तो हम क्या लिखते हैं, जब दो समीकरण आ जाता है तो हम लिखते हैं समीकरण एक और दो से।
तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्लस माइनस का साइन लगाएंगे तब हमारा ये कटेगा, तो ये प्लस माइनस, ठीक है। तो ए और ए हमारा कट जाएगा और दस में से हम पंद्रह को क्या करेंगे, घटा लेंगे। तो आप सभी को जानते होंगे ये प्लस है या माइनस है, तो प्लस में दस है और माइनस में पंद्रह है, तो दस में से अगर पंद्रह को घटा लेंगे तो हमारा बचेगा माइनस पाँच डी। उसी प्रकार से अड़तीस में से हमको तिहत्तर को घटा लेना है तो ये हमारा बचेगा माइनस पैंतीस। आपसे बता दें माइनस से माइनस कट जाएगा, तो अगर आप d बराबर लिखेंगे पैंतीस तो गुना में है पाँच तो इधर हो जाएगा भागा में, तो पाँच सत्ते पैंतीस आपका कट के सात आ जाएगा। उसके बाद में आप सभी देख पा रहे हैं कि d का मान आ गया है, तो हम क्या लिखेंगे कि d का मान समीकरण एक में रखने पे लिखेंगे, d का मान समीकरण एक में रखने पर। तो देखिए समीकरण एक हमारा क्या है, a plus दस डी बराबर अड़तीस है, तो आप लिखेंगे a plus दस डी बराबर अड़तीस। तो ये लिखने के बाद दोस्तों क्या करना है कि ए का तो मान नहीं है तो आपको लिखना है a plus दस गुने डी का मान कितना आया है, सात आया है, तो सात लिखेंगे बराबर अड़तीस लिखेंगे। उसके बाद में a plus दस सत्ते होते हैं सत्तर बराबर कितने हैं, अड़तीस हैं। उसके बाद वाले स्टेप में आप सभी को करना क्या है कि देखिए यहाँ पे a और बराबर अगर आप अड़तीस लिखें तो प्लस सत्तर है तो बराबर के इधर क्या हो जाएंगे, माइनस सत्तर हो जाएंगे। तो अड़तीस में से सत्तर आप सभी अगर घटाएंगे तो आपका बचेंगे माइनस बत्तीस। तो कहने का मतलब है d का जो मान आया है वो सात आया है और a का मान माइनस बत्तीस आ गया है। तो हम आसानी तरीके से निकाल सकते हैं इकतीसवां पद। तो आप सभी इकतीसवां पद कैसे ज्ञात करेंगे, तो देखिए उसका शॉर्टकट जो फॉर्मूला होता है वो ए प्लस इकतीस में से एक कम कर दीजिएगा तो तीस बचेंगे और उसके बाद में इसमें डी लगा दीजिएगा। तो ए का मान दोस्तों कितना आए हैं, माइनस बत्तीस आए हैं, तो लिखेंगे माइनस बत्तीस प्लस तीस गुने डी का मान कितना आया है, सात आया है। तो आप सभी को बता दें माइनस बत्तीस और प्लस तीस में आपको क्या करना है, सात से गुना कर देना है तो दो सौ दस हो जाएंगे। देखिए माइनस बत्तीस और प्लस दो सौ दस, तो यानी दो सौ दस में से आपको माइनस बत्तीस कर लेना है, उसमें माइनस लगा देना है। तो दो सौ दस दस में से अगर बत्तीस को घटा लीजिएगा तो कितना बचेंगे, एक सौ अट्ठाईस बचेंगे। तो कहने का मतलब क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा हमारा वो एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। तो चलिए फिर हम अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं जो आपको माध्य से रिलेटेड है।
दोस्तों अगर आपको भी हो रहा है मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री में प्रॉब्लम तो आप Doubtnut के whatsapp number आठ चार सौ चार सौ चार सौ पे किसी भी क्वेश्चन का फोटो खींचो और व्हाट्सअप करो आठ चार सौ चार सौ चार सौ पे। दोस्तों यहाँ पे आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के किसी भी कठिन से कठिन सवालों का जवाब सिर्फ दस सेकंड में पा सकते हो। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रत्येक दिन की ऐसा ही मैट्रिक के जो भी हम क्रैश कोर्स का वीडियो बना रहे हैं आपसे ना छूटे और आपकी मैट्रिक की जो तैयारी है वो अच्छी तरीके से हो सके। दोस्तों मैं मुकीम अंसारी जल्द मिलूंगा अगले वीडियो में नए we we I question के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो भी स्टूडेंट हमारे इंटरमीडिएट का एग्जाम की तैयारी करते हैं, हालांकि हम बहुत सारे इंटरमीडिएट का भी इस चैनल पे वीडियो अपलोड कर चुके हैं, लेकिन आपसे बता दें अभी इस चैनल पे केवल मैट्रिक का ही वीडियो अपलोड होगा, तो इसीलिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक मुकीम क्लासेज यूट्यूब चैनल का लिंक दिया गया है, आप जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वहाँ पे आपको इंटरमीडिएट के I S C, I com और आई ए के प्रत्येक विषय का अलग अलग शिक्षकों द्वारा आपको वहाँ पर तैयारी कराई जाएगी। तो इसलिए जो भी स्टूडेंट इंटरमीडिएट के स्टूडेंट हैं वो जल्दी से जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि उस पर जितने भी वीडियो अपलोड किए जाएँ आपके इंटरमीडिएट एग्जाम के लिए वो सभी आपको सबसे पहले देख सकें। दोस्तों हम जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में नए वी वी आई क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।